अगर मेरे तरह आप भी मैगी खाने के शौकीन हैं तो इस तरीके से एक बार मैगी ज़रूर बनाइएगा, सभी का फेवरेट हो जाएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए मैगी की टेस्टी रेसिपी बनाना हम शुरू करते हैं। हमें गैस पे चढ़ा देना है पैन को, इसमें डाल देना है पानी। हमें इसमें आधा ग्लास पानी डालना है, लगभग डेढ़ सौ से दो सौ एम एल। इसे हमें हल्का गर्म होने देना है। गैस का फ्लेम अभी हमें हाई कर लेना है। पानी हल्का गर्म हो चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक मैगी। चौदह रुपया वाला जो मैगी आता है ना, वही है। अभी हमें इसे चला लेना है। इसे हमें दो से ढाई मिनट के लिए पकाना है, जब तक मैगी एकदम सॉफ्ट ना हो जाए। अभी हमें गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है। थोड़े थोड़े देर में हमें मैगी को चला लेना है। अभी आप देख सकते हैं मैगी में उबाल आ चुका है। अभी हमें इसे चला लेना है। मैगी पक चुका है। इसे हमें एक छन्नी में छान लेना है। अभी इसमें तड़का लगाने के लिए पैन में वापस डाल देना है एक चम्मच सरसों का तेल। आप बटर या घी भी डाल सकते हैं। तेल को हल्का गर्म होने देना है। तेल हल्का गर्म हो चुका है। अभी हमें इसमें डाल देना है तीन से चार लहसुन के कलियों को बारीक काट कर। इसे हमें हल्का ब्राउन होने देना है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक हरा मिर्च। आप इसे बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। एक बार इस तरीके से मैगी ज़रूर बनाइएगा, सभी का फेवरेट हो जाएगा। काफ़ी झटपट बन जाता है, बहुत ही कम टाइम कम मेहनत में, और खाने में इतना टेस्टी लगता है कि क्या ही कहना। अभी हमें इसमें डाल देना है मैगी मसाला, जो मैगी के अंदर रहता है। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। अगर आप हाई फ्लेम पे मसाले को डालिएगा तो मसाला जल सकता है। इसे हमें चला लेना है। मसाले भी अच्छे से भून चुका है, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है। अभी हमें इसमें डाल देना है उबले हुए मैगी को। इसे हमें चला लेना है। देख सकते हैं कितना इजी है, बहुत ही इजी रेसिपी है और खाने में इतना टेस्टी लगता है कि क्या ही कहना। हमें इसे चलाते हुए आधा मिनट के लिए भून लेना है। तो एक बार इस तरीके से लहसुनी मैगी ज़रूर बनाइएगा, सभी को काफ़ी पसंद आएगा। मसाले अच्छे से मिक्स हो चुका है, मैगी भी भून चुका है। अभी हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.